पब्लिक टीवी आपकी आवाब उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री सिधार्थ नात सिंग ने सपा अध्यक्ष अकलेश यादब पर हमला बोलते हुए कहा कि वो कोरोना काल में कामगारों के पलायन का मुद्दा तो उठा रहे हैं लेकिन उनकी सरकार में कोरोना में पलायन हुआ था वो से भूल गए हमने तो पलायन वाले 45 लाग कामगारों को काम दिया है अकलेश यादब के यूपी से बुल्डूजर और सान हटाने वाले बयान पर सिधार्थ नात ने कहा कि इसका मतलब हुआ कि फिर से यूपी में गुं तो गुंडा राज वापस आ जाएगा उत्तरप्रदेश में टैट परिक्षा के सवाल पर अखलेश यादब पर हमला बोला और कहा कि अखलेश यादब भूल जाते हैं कि आपके यहां तो ये इंडस्ट्री चल रही थी उस इंडस्ट्री के जितने तार हैं एक के बाद एक हम खीशते जा रहे हैं और आपकी क्या नीती होती थी दोशी को पकड़ा नहीं जाता था उसको पकड़ने का काम नहीं करते थे बलकि शड़ेंतर करके पेपर को लीग करने का काम करते थे जिससे की मुनाफ़ावी हो और आपके लोग भी एडजस्ट हो जाएं जो लोग से आयोक के माध्यम से या दूसरे माध्यम से वहां पर एक्जाम होता है लेकिन इसमें हमारी नीती बिल्कुर अलग है योगी जी की नीती है कि जो गलत हो रहा है उसे मानेंगे भी और स्विकार भी करेंगे लेकिन जो मेरिट है उसे दरकिनार नहीं करेंगे आज उसके माध्यम से कितना रोजगार पर उत्पन हो रहा है एक हमारी स्कीम है जिसमें हम टूल किट का वित्रन करते हैं ट्रेनिंग दे के और ट्रेनिंग भी देते हैं तो डाहिजार का स्टाइपन भी देते हैं और उसके अंदर जो है वो हम लोगों ने एक हजार पच्छिस लोगों को टूल किट दिया है मैं एक और हमारी स्कीम है उसको भी मिला दू टूल किट की तो पंदरा सो उसको भी जोड़नू तो लगवग धाई जार लोगों को हम लो टूल किट दिया है तूल किट क्या होता है जो महिलाएं होती है वो ट्रेनिंग करती है वो अपने घर पे कहीं सिलाई का काम करना चाहे कोई मिठाई की दुकान चलाता है उसके अंदर हम लोग लोन दिलवाते हैं लोन के साथ हम लोग जब दिलवाते हैं तो वो किस प्रकार से और बेतर वस्तों क बना सकें पक्वान बना सकें उसकी स्पेशलाइज ट्रेनिंग उसके स्पेशलाइज मशीन जो आती है आधुने वो मिल सकें और जो आज अब बताने जा रहा हूं वो साहई व्यपारियों को सबसे बड़ा कश्ट था वो हो यह था कि MSME के तहट अन्य योजनाय तो हो जाती है MSME के तहट जितनी मैंने आपको योजनाय बताई मगर जो माइक्रो इंटरप्राइज होती है जिसको कहते है किराना स्टोर बोलते है ई-कॉमर्स का जो ट्रेड करते है विजिटल जो करते है या मनोरंजन वाले जो होते हैं उनको ये लाब नहीं मिलता था इन स्कीम में जो MS कि मैंने कल एक फाइल साइन करी है जिसके अंदर जो किराना स्टोर है जो इ-कॉमर्स वाले हैं और जो मनोरंजन में का बिजनस करते हैं वो भी अब MSME में आएंगे और जो हमारी जो मुख मंत्री स्वरोजगार योजना है उसका भरपूर वो लाब खाएंगे उसमें खाली पहले था उसमें भी संचोरजन है पहले हम 25 लाक रुपे तक की लोन वित्रण करते थे उसको जो कल पाइल साइन करी है उसको 25 लाक से अब एक करोड़ तक की कर दिया है जो आप छोटे किराना स्टोर वाले हैं आप मुख मंत्री स्वरोजगार योजना के आपको ये लोन मिलेगा सबसेडाइज मिलेगा और उसके अंदर कुछ स्कीम है इसका फाइदा मिलेगा सबसेडी मिलेगी वो आप ले सकते हैं और बैंकों के माद्यम से क्योंकि आपको सबसे बड़ी दिक्कत होती थी कहां से हम पैसा ले क्योंकि आपके जो खाते होते थे खाते में दिक्कते आती थी